क्या आपको पता है कि उन्नीस के पहले भारत में सभी लोगों को जो वोट देने का अधिकार है वो नहीं था? और अगर आपको ये बात पता है तो आपको फिर लोकतंत्र के बारे में जानना चाहिए, लोकतंत्र की वैल्यू पता होनी चाहिए। दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि लोकतंत्र के फ़ायदे क्या हैं, क्यों लोकतंत्र ज़रूरी है और लोकतंत्र की बेहतरीन बातें क्या हैं। क्योंकि इस इलेक्शन सीजन में संविधान, लोकतंत्र, इस तरह के बहुत सारे मुद्दों पर बातें हो रही है, डिक्टेटर्स पे बातें हो रही हैं। तो जो बड़ा मुद्दा है कि लोकतंत्र इतना ज़रूरी क्यों और क्यों इतना ज़रूरी था कि हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे उन लोगों ने अपनी ज़िंदगियां दांव पे लगा दी लोकतंत्र लाने के लिए, प्रतिनिधित्व लाने के लिए, रिप्रेजेंटेशन के। सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि लोकतंत्र नहीं तो और कौन सी व्यवस्थाएं थी। पहले की व्यवस्थाओं के बारे में सोचने की कोशिश। प्रेमचंद की गोदान उठाना, वहाँ एक जमींदार होता है जो किसान को दबाता है, उससे पैसे लेता है, उससे कर लेता है, फिर जाके अंग्रेजों को देता है। और अंग्रेज नहीं है जहाँ पे कोई रूलर है, कोई राजा है, कोई महाराजा है, मुगल है, कुछ भी है, उन लोग को ले जाके देने की कोशिश। वहाँ पे किसानों के अधिकार की बात नहीं है। वहाँ किसान अपना दिन रात मेहनत करता है, उसकी हड्डियाँ गल जा रही हैं, उसकी भैंस गाय बिक जा रही है, तब भी वो कर देने की कोशिश। क्या लोकतंत्र में कभी इस तरह की सिचुएशन आ पाएगी? यही लोकतंत्र की खूबसूरती। यहाँ किसी को अपनी गाय नहीं बेचनी पड़ेगी कर देने की। तो लोकतंत्र की सबसे बड़ी खूबसूरती है कि ये गरीब से गरीब इंसान की खबर रखता है, उसके प्रति न्याय करने की व्यवस्था करता है, जो कि पहली व्यवस्थाओं में नहीं। कोई राजा हो सकता है कि कोई ऐसा रहा हो जो न्यायप्रिय रहा हो, बहुत रहे भी हैं, लेकिन वो उनके मूड पे डिपेंड करता था, जनता के अधिकार पे नहीं। अब ये हुई लोगों के अधिकार के बारे में। तो जो लोकतंत्र है वहाँ पे जनता के पास अधिकार है कि उनको कोई अन्याय उनके खिलाफ नहीं करेगा, वो केंद्र पे रहेंगे, उनके हिसाब से शासन। अब कोई राजा नहीं है कि जिसका कुछ मन करेगा तो कर बढ़ा देगा, कभी कुछ मन करेगा तो कुछ कर देगा, कभी मन करेगा किसी से युद्ध कर लेगा। अब एक ऐसी व्यवस्था है जहाँ पे शासन जो चलेगा वो जनता के हिसाब से चलेगा। और ये लोकतंत्र की ही खूबसूरती है कि जब जो नेता है वो जनता के बीच में आता है तो जनता डरती नहीं है, उस उससे बात करना चाहती है, सवाल पूछना चाहती है। तो ये लोकतंत्र की खूबसूरती है कि जो लोग भी शासन कर रहे हैं उनसे सवाल पूछे जाएंगे, वो जवाबदेह होंगे अपने कामों को लेकर। तो ये दूसरी बात है। पहला है कि जनता के पास अधिकार है, दूसरा है कि लोग जो होंगे, जो शासन करेंगे वो जवाबदेह होंगे, उनको जवाब देना पड़ेगा। अब आते हैं तीसरी बात। आप ये देखने की कोशिश करो कि ये लोकतंत्र की खूबसूरती है और जनता की शक्ति की पार है कि जो पहले के राजघराने थे, राजा महाराजा, अब तो ये टाइटल भी नहीं होने चाहिए, वो आज जनता के बीच में जाके वोट मांग के संसद में पहुंचना चाहते हैं। तो ये है लोकतंत्र की जीत कि जो राजा है, जिसके पास महल है, सब कुछ है, वो भी संसद जाना चाहता है, क्योंकि उसको पता है कि आज सही शक्ति कहाँ एग्जिस्ट करती है, कहाँ पे केंद्र है शक्ति। तो ये है लोकतंत्र की पार। फिर बहुत तरह की बातें होती है लोकतंत्र में। आपके पास वोटिंग का अधिकार है, जिसकी वजह से लोग आपके पास आके जोड़ के जाते हैं, आपसे बात करते हैं, भले ही पाँच साल में एक बार करते हैं, लेकिन आपके पास आते हैं। लोकतंत्र में आपके पास मौलिक अधिकार है, उन अधिकारों के हिसाब से शासन चलता है। लोकतंत्र की और खास बातें हैं, जैसे कि यहाँ पे गरीब और अमीर बराबर है, ये बराबरी का शासन होता है। पहले क्या लग रहा था कि जब राजा महाराजा रहे होंगे तो हर इंसान बराबर होता था, महिलाओं के पास इतने ही अधिकार या कुछ जातियों को विशेषाधिकार नहीं थे। तो उस दौर में और इस दौर में जमीन आसमान का फर्क है।
आज वो लोग भी जो कभी आपको अपने घर की चारपाई पे बैठने नहीं दे सकते थे, वो आपके घर पे चारपाई में आके बैठ के आपका हाथ जोड़ के वोट मांगने की कोशिश करेंगे और उसका कारण सिर्फ लोकतंत्र। तो ये लोकतंत्र की खूबसूरती है। लोकतंत्र की एक खूबसूरती ये भी है कि आप एक साथ रहना सीखते हैं, एक साथ कोई काम करना सीखते। तो लोकतंत्र एक बेहतरीन व्यवस्था है जहाँ पे शासन लोगों के हिसाब से चलता है, लोगों की भलाई के लिए चलता है और कोई भी इंसान शासक बन सकता है। तो लोकतंत्र में जो चुने हुए लोग हैं वो केंद्र में हैं, आप भी चुने जा सकते हैं, वो केंद्र में है। वहाँ पे कोई ये परंपरा नहीं है कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, नहीं, यहाँ कोई भी इंसान प्रधानमंत्री बन सकता है, कोई भी इंसान राष्ट्रपति बन सकता है और ये व्यवस्था सिर्फ लोकतंत्र में है। आपको क्या लग रहा है कि इस पूरे भारत के इतिहास में, विश्व के इतिहास में जितने राजा महाराजा हुए हैं, उसमें से कितने राजा महाराजा आम घराने से? कुछ तो ऐसे शासक हुए हैं जिनकी पीढ़ियां चली हैं चार सौ साल, पाँच सौ साल तक राज्य करते रहे वो लोग। तो ये केवल लोकतंत्र में है कि आप भी राजा बन सकते हैं, आप केवल राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, और भी कोई बन सकता। दुनिया के जो सबसे खुशहाल देश हैं सभी लोकतांत्रिक देश, और दुनिया में सबसे ज्यादा मानी जाने वाली जो व्यवस्था है वो लोकतांत्रिक व्यवस्था। तो अगर कोई पॉडकास्टर जो ज्यादातर सिर्फ लाइट और कैमरे के दम पे आपको कन्विंस करने की कोशिश करे कि लोकतंत्र बेहतर नहीं है, तो उसको ले जाना अपने इतिहास में, उसको बोलना अपना संविधान दिखा के कि थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा करो कि लोकतंत्र एक बेहतर व्यवस्था है। कमियां हो सकती हैं, चाहे डेवलपमेंट वाले डोमेन पे आप डिबेट करना चाहें, कहीं भी डिबेट करना चाहें, लेकिन लोकतंत्र जितनी अभी व्यवस्थाएं हैं उनमें सबसे बेहतर व्यवस्था है कमियों के होने के बावजूद। तो लोकतंत्र अपने आप में खूबसूरत है और दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र जो भारतीय लोकतंत्र है वो भी खूबसूरत है। अभी हम सब वोट करने जा रहे हैं, वोट जाइए, वोट कीजिए, जो भी पसंद है उसको वोट कीजिए, सोच के वोट कीजिए और अपने वोट का इस्तेमाल एक ताकत के रूप में करने की कोशिश कीजिए। त्यौहार को एंजॉय कीजिए। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।